हमारी इस संपूर्ण पृथ्वी पर और विशेषकर भारत भूमि पर अनंत काल से माता जगत जननी के हजारों ही नहीं बल्कि लाखों सिद्ध और प्रसिद्ध मंदिर हुआ करते थे, जिनमें से अब मात्र कुछ शेष रह गए हैं और बाकी मंदिरों का तो आक्रांताओं ने अस्तित्व ही मिटा दिया। उनके बारे में तो पता ही नहीं है कि अब उनका मूल स्थान कहाँ है, लेकिन जो कुछ भी शेष रह गए हैं उनमें से सनातन संस्कृति यानी कि हिंदू धर्म के लिए सबसे प्रमुख तीर्थों में अपने एक विशेष स्थान रखने वाला माता सती को समर्पित इक्यावन प्रमुख शक्तिपीठों में से एक चामुंडा देवी के नाम से विश्व प्रसिद्ध मंदिर himachal pradesh के कांगड़ा जिले में आज भी मौजूद है। नमस्कार, मैं अजय चौहान। अगर आप मेरे इस चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करके पास में बने बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मेरे आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन भी आप लोगों तक पहुंचती रहे। तो अगर आप लोग भी माता चामुंडा के इस मंदिर में दर्शन करने जाना चाहते हैं तो इस मंदिर से जुड़ी एक छोटी सी पौराणिक जानकारी ये है कि यह मंदिर himachal pradesh के कांगड़ा जिले में स्थित है। इस चामुंडा देवी मंदिर के बारे में भगवती पुराण में उल्लेख मिलता है कि यहाँ पर माता सती के चरणों का एक भाग गिरा था, जिसके बाद से इस स्थान को शक्तिपीठ के रूप में पूजा जाने लगा। हालांकि अधिकतर मान्यताओं और पुराणों में माता चामुंडा देवी के इस मंदिर को शक्तिपीठ के रूप में नहीं बल्कि एक सिद्ध पीठ के रूप में पूजा जाता है। जानकार मानते हैं कि यह एक सिद्ध पीठ मंदिर है, इसलिए किसी सिद्ध पीठ की मान्यता भी शक्तिपीठ स्थलों से कम नहीं होती। तो सबसे पहले तो यहाँ ये जान ले कि यहाँ जाने के लिए किसी भी मौसम में कोई पाबंदी नहीं है, क्योंकि गर्मी के मौसम में अन्य पहाड़ी क्षेत्रों की तरह ही कांगड़ा जिले में स्थित इस चामुंडा देवी के प्रसिद्ध मंदिर में भी पर्यटकों की भीड़ देखी जा सकती है। लेकिन सर्दियों के मौसम में भी यहाँ पर्यटकों की कमी नहीं रहती। इसलिए कहा जा सकता है कि आस्था के साथ साथ पर्यटन का आनंद लेने वालों की संख्या भी यहाँ हर मौसम में अच्छी खासी रहती है। सर्दियों के मौसम में यहाँ पारा शून्य डिग्री से नीचे पहुँच जाता है, इसलिए अच्छी खासी ठंड पड़ती है, लेकिन श्रद्धालुओं की भीड़ कम नहीं होती। ऐसे में यहाँ आने वालों को अतिरिक्त गर्म कपड़ों की आवश्यकता होती है, जबकि अप्रैल से अक्टूबर के बीच के महीनों में यहाँ दिन का मौसम गर्म रहता है, लेकिन सुबह शाम और रात के समय हल्की ठंड हो जाती है। जनवरी से मार्च के महीने में यहाँ सबसे अधिक पर्यटकों को देखा जा सकता है। तो बात करें यदि स्थानीय भाषा एवं भोजन व्यवस्था की, तो यह मंदिर क्षेत्र और पर्यटन स्थल himachal pradesh में आता है और himachal pradesh किसी समय में पंजाब का ही एक भाग हुआ करता था, इसलिए यहाँ पंजाबी भाषा सबसे अधिक बोली जाती है। इसके अलावा हिंदी बोलने वालों की संख्या भी कम नहीं है। भोजन व्यवस्था की बात करें तो यहाँ करीब करीब हर प्रकार के उत्तर भारतीय और ख़ास तौर पर पंजाबी और पहाड़ी पकवानों का आनंद लिया जा सकता है।
बात करें यदि दूरी की तो चामुंडा देवी का मंदिर himachal pradesh के कांगड़ा जिले में बाणगंगा नदी के तट पर पडर नामक स्थान पर स्थित है और इस स्थान के आसपास के अन्य प्रमुख शहरों और स्थानों से मंदिर की दूरी की बात करें तो धर्मशाला से 10 किलोमीटर, पालमपुर से करीब 25 किलोमीटर, मरांडा रेलवे स्टेशन से लगभग 30 किलोमीटर, धर्मशाला से 18 किलोमीटर, मैकलियोडगंज से 25 किलोमीटर, कांगड़ा से 26 किलोमीटर और ज्वालामुखी से 55 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। रात्रि विश्राम को लेकर बात करें तो चामुंडा देवी का मंदिर के आसपास रात्रि विश्राम के लिए होटल और धर्मशालाओं की सुविधा आराम से मिल जाती है, लेकिन क्योंकि मंदिर से करीब 15 से 50 किलोमीटर के आसपास अन्य कई प्रमुख पर्यटन स्थल और प्रसिद्ध शहर मौजूद हैं, इसलिए अधिकतर यात्री उन्हीं शहरों में रात को ठहरना पसंद करते हैं। और अंत में बात आती है कि चामुंडा देवी मंदिर तक कैसे पहुँचे, तो सड़क मार्ग से चामुंडा देवी मंदिर तक पहुँचने वाले यात्रियों के लिए himachal pradesh के सभी प्रमुख शहरों से यह मंदिर सड़क मार्ग द्वारा जुड़ा हुआ है। इसलिए himachal pradesh और रोडवेज विभाग की बसों की मदद से चामुंडा देवी मंदिर तक किसी भी दिशा से आसानी से पहुँच सकते हैं। यहाँ की सड़कें बहुत अच्छी और खुली हैं। रेल द्वारा चामुंडा देवी मंदिर तक पहुँचने के लिए भी यहाँ रेल की सुविधा उपलब्ध है, क्योंकि पठानकोट से करीब 115 किलोमीटर की दूरी पर स्थित मरांडा स्टेशन तक छोटी लाइन पर चलने वाली टॉय ट्रेन यानी कि नैरो गेज वाली रेलगाड़ी के द्वारा यहाँ पहुँचना होता है। इसके बाद मरांडा स्टेशन से चामुंडा देवी मंदिर की दूरी लगभग 30 किलोमीटर रह जाती है, जिसमें आपको मंदिर तक जाने के लिए स्टेशन से बस या फिर ऑटो और टैक्सी की सवारी मिल जाती है। हवाई जहाज से himachal pradesh के कांगड़ा जिले के पालमपुर में स्थित मां चामुंडा देवी के इस मंदिर तक पहुंचने के लिए यहाँ का सबसे नज़दीकी हवाई अड्डा यहाँ से यानी कि मंदिर से करीब 30 किलोमीटर दूर कांगड़ा में गग्गल नामक एक स्थान पर स्थित है। कांगड़ा नामक यह कोई बहुत बड़ा और व्यस्त एयरपोर्ट नहीं है, इसलिए यहाँ बहुत ही कम उड़ानें आती जाती हैं। इसलिए इस एयरपोर्ट से स्थानीय रोडवेज बसें और टैक्सी की सुविधाओं के जरिए चामुंडा देवी मंदिर तक पहुंचा जा सकता है, जबकि चामुंडा देवी मंदिर के लिए पठानकोट में दूसरा सबसे बड़ा और नज़दीकी एयरपोर्ट है, जो भारत के कुछ सबसे व्यस्त हवाई अड्डों में से एक है। तो अगर यह जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो कृपया comment बॉक्स में अपने विचार हमें ज़रूर बताएं और जाने से पहले वीडियो को लाइक और शेयर भी करते जाएं। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करके पास में बने बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मेरे आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचती रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।